ये एक इंडिया के लिए ऐसा हिस्टोरिक मोमेंट रहा जिसमें ये कहा जा रहा है कि ये start of golden era of India है।
प्रधानमंत्री मोदी ने बिहार के राजगीर में ऐतिहासिक नालंदा यूनिवर्सिटी के नए कैंपस का उद्घाटन किया है। नालंदा यूनिवर्सिटी पहुंचे पीएम मोदी ने पहले विश्वविद्यालय की पुरानी धरोहर को करीब से देखा।
नालंदा का नवजागरण, ये नया कैंपस विश्व को भारत के सामर्थ्य का परिचय देगा।
नालंदा यूनिवर्सिटी के न्यू कैंपस के इनॉग्रेशन के मौके पर ये एक हिस्टोरिक मोमेंट था जिसको 17 कंट्रीज के रिप्रेजेंटेटिव्स ने वहां पर देखा और उसमें शामिल हुए।
जो नालंदा की विरासत है, जो परंपरा है, जो गौरव है, वो देश और दुनिया देखने जा रही है।
अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान का कोई नुमाइंदा उसमें शामिल नहीं था,
इतना ज्ञान कहां से होता? नब्बे लाख किताबें थी आपके पूरे पाकिस्तान में, नब्बे लाख किताबें नहीं होंगी।
लेकिन नालंदा यूनिवर्सिटी की तारीख ऐसी है कि पूरी दुनिया उसके ऊपर रश्क करती है।
आपके ख्याल से कि आ, क्या एक ऐसी बात है कि जो भारत है वो सक्सेसफुली अपने स्टूडेंट्स को आगे लेके जा रहा है और वहाँ का एजुकेशन सिस्टम किस तरह का है? क्योंकि अब बहुत से लोगों को पाकिस्तान में रहते हैं जो हम लोग, हमें बहुत शिकायत है अपने एजुकेशन सिस्टम से कि हम उस तरह के स्टूडेंट्स नहीं निकाल पा रहे जिनकी की ज़रूरत हो।
हमारे तो एक यूनिवर्सिटी में नब्बे लाख किताबें थी और बख्तियार खिलजी ने जला दिया, लेकिन आज भी ठीक है हमारे कुछ ज्ञान की चीजें गुम हो गई, लेकिन आज भी हम सस्टेन करते हैं।
किताबों को तो आग लगाई जा सकती है, लेकिन इल्म को, नॉलेज को आग नहीं लगाई जा सकती। यह कहना था भारत के प्राइम मिनिस्टर Narendra Modi साहब का नालंदा यूनिवर्सिटी के न्यू कैंपस के इनॉग्रेशन के मौके पर। ये एक हिस्टोरिक मोमेंट था जिसको 17 कंट्रीज के रिप्रेजेंटेटिव्स ने वहां पर देखा और उसमें शामिल हुए। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान का कोई नुमाइंदा उसमें शामिल नहीं था, लेकिन नालंदा यूनिवर्सिटी की तारीख ऐसी है कि पूरी दुनिया उसके ऊपर रश्क करती है। ये एक इंडिया के लिए ऐसा हिस्टोरिक मोमेंट रहा जिसमें ये कहा जा रहा है कि ये start of golden era of India है, क्योंकि नालंदा यूनिवर्सिटी का एक नए कैंपस को इनॉग्रेट किया गया है। Narendra Modi साहब ने ये जो बात की कि किताबों को आग लगाई जा सकती है लेकिन नॉलेज को आग नहीं लगाई जा सकती, उसकी वजह यह है कि नालंदा यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी को आग लगाई गई थी और 90 लाख किताबें जलकर राख हो गई थी। थ्री मंथ्स तक, तीन महीने तक नालंदा यूनिवर्सिटी की वो लाइब्रेरी जो कि थ्री स्टोरी लाइब्रेरी थी वो जलती रही थी। और हिस्टोरियंस जिसमें चाइनीज, जापानीज एंड साउथ एशियन मुस्लिम हिस्टोरियंस शामिल हैं जिन्होंने अपनी किताबों में ये पूरी दास्तान लिखी है। तो जो Narendra Modi साहब ने ये बात की कि किताबों को आग लगाई जा सकती है, नॉलेज को आग नहीं लगाई जा सकती, उनका इशारा इसी की तरफ था, यानी वो यही बात कर रहे थे। कई एक कंट्रीज जुटे हुए थे और वो भारत के साथ थे, जिसमें बहुत बड़े बड़े स्कॉलर्स, प्रोफेसर्स दुनिया के शामिल थे। और यही वजह है कि उसमें जब आप देखते हैं तो आपको नज़र भी आता, पता चलता है कि कितने फॉरेनर्स वहाँ पर बैठे हुए हैं और वो इसमें शामिल हुए हैं। तो देखिए ये कितनी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है, कितनी बदकिस्मती की बात है या कितनी गलत बात है कि उसमें पाकिस्तान जो कि कभी भारत का हिस्सा हुआ करता था, जो कि उसी एरिया से है, सब कॉन्टिनेंट का ही एक हिस्सा है, वो कंट्री, उसका कोई रिप्रेजेंटेटिव वहां पर नहीं था। होना तो चाहिए था। वैसे तो जाहिर है कि नॉलेज जो है वो कहा जाता है किसी की मीरास नहीं होती, लेकिन नॉलेज उसी की मीरास होती है जो नॉलेज को नॉलेज समझता है।
भारत को यूं ही विश्व गुरु नहीं कहा जाता था। भारत ने आपको शून्य दिया है, भारत ने आपको बटन दिए हैं, भारत ने आपको फ्लश टॉयलेट दिया है, भारत ने आपको शैम्पू दिया है, भारत ने आपको रामानुजम जैसे महान मैथमेटिशियन दिए हैं, आर्यभट्ट जैसे मैथमेटिशियन दिए हैं, जगदीश चंद्र बोस जैसे साइंटिस्ट दिए हैं, हरविंद खुराना जैसे साइंटिस्ट दिए हैं। लिटरेचर में इतना काम किया है, तुलसीदास, वाल्मीकि, क्या क्या नहीं है इंडिया के पास। इंडिया का इतिहास स्वर्णिम अक्षरों में लिखा गया है। इंडिया ने जो दुनिया को दिया है, जो भारत ने दुनिया को दिया है, जो हमारे भारतवर्ष ने दुनिया को दिया है, अगर दुनिया उनके बारे में नहीं जानेगी तो कैसे काम चलेगा। मॉडर्न आविष्कारों में आपकी ये वाईफाई से लेकर, माइक्रोचिप से लेकर, यूएसबी से लेकर सब इंडियंस की देन है, ईमेल तक इंडियंस की देन है। और ये चीजें एक दो दिन में, दस बीस साल में नहीं आती हैं। ये आपके डीएनए में बसी हुई चीज है, जो ज्ञान है, एक्सप्लोरेशन है, जानने की इच्छा है। जिसको जानने की इच्छा ही नहीं होगी, जैसे पाकिस्तानी हैं, उनमें जानने की इच्छा नहीं है, वो बस रट्टा मार करते हैं। जिसमें जानने की इच्छा है वो सवाल पूछेगा, वो उन सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करेगा, और जब उन सवालों के जवाब वो ढूंढ लेगा तब वो एक्सप्लोर करेगा, नई चीज इन्वेंट करेगा। और इंडियंस आज से नहीं, हजारों साल से ये करते आए हैं। आप अगर जाकर वैमानिक शास्त्र पढ़ेंगे, जब लोगों ने विमानों का नाम तक नहीं सुना था, जब राइट ब्रदर्स ने विमान का आविष्कार तक नहीं किया था, तब हमारे ग्रंथों में वैमानिक शास्त्र लिखे गए, जिसमें एरोप्लेन के, हवाई जहाज के डायमेंशन से लेकर बहुत सारी चीजें बताई गई हैं उसमें। आप सोचिए वो ज्ञान। आज आप जब महाभारत पढ़ते होंगे या महाभारत देखते होंगे तो आपको लगता होगा कि फलाने ने मंत्र पढ़ा और उसके पास हथियार प्रकट हो गया। आप सोचिए, लोग, कई लोग मजाक उड़ाते हैं, ऐसा भी होता है क्या? आज क्या आपको वॉइस कमांड से आपकी चीजें नहीं चलती हैं? आप सीरी से बात करते हो, आप गूगल असिस्टेंट से बात करते हो, क्या वॉइस कमांड से बात नहीं करते हो? क्या आपके काम वॉइस कमांड से नहीं हो रहे हैं आज? आप बता दीजिए।
वो भी एक तरह का वॉइस कमांड था। कई लोग मुझे भी ट्रोल करेंगे, मुझे पता है कि मुझे ट्रोल करेंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो चीजें दिख रही हैं उसको बताया ना जाए, जो चीजें हैं उसको समझाया ना जाए। मैं तो साइंटिफिकली कह रहा हूं ना, प्रूव कर रहा हूं, मैं कोई हवा हवाई बातें नहीं कर रहा हूं। आज से 20 साल पहले जब जब किसी ने महाभारत देखी होगी तब उसको लगता होगा कि यार क्यों आवाज डाल करते ही ये काम हो जाता है, आवाज मुंह से निकालते ही ये काम हो जाता है। आज वॉइस कमांड्स काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? आज आपके फोन पे आपका फोन आज आपके लिए म्यूजिक चलाता है, आज आपका फोन आपके लिए वीडियो चलाता है, आज आपका फोन आपके ऐप्स चलाता है, वॉइस कमांड से चलाता है। आज आप वॉइस कमांड देते हो और वहां पे टाइपिंग होने लगती है, हिंदी में करो, अंग्रेजी में करो, रोमन में करो, होती है कि नहीं होती है? <laughs> हमारे ग्रंथों को आप पढ़ेंगे तो उसमें पूरी तरह से साइंटिफिक चीजें हैं और ये प्रूव हो रही हैं धीरे धीरे, ये धीरे धीरे प्रूव हो रही हैं। तो हमारे यहां कोई हवा हवाई बातें नहीं लिखी हैं, वैज्ञानिक आधार के साथ बातें लिखी गई हैं। आज भले ही आप लोग उसका मजाक उड़ा रहे हैं, लेकिन कल को आप मानिए ऐसा मजाक उड़ाना होता तो आप सोचिए कि जब पहला एटम बम बनाया डॉक्टर रॉबर्ट जे ओपेनहाइमर ने, तो उन्होंने पता है किसको याद किया? उन्होंने गीता, हमारे ग्रंथ को याद किया, उसमें लिखी बातों को याद।
नालंदा है उद्घोष इस सत्य का कि आग की लपटों में पुस्तकें भले जल जाएं, लेकिन आग की लपटें ज्ञान को नहीं मिटा सकती।